जनारदन जी गुच्छे और डर के साय में जिप में बैट जाते हैं बिछे पीचे हरिश भी जाकर जिप में ड्राइवर की सिट सम्भाल लेता है हरिश जैसे ही जिप स्टाट करता है उसके जिप के सामने एक बकरी आ जाती है बकरी को देखकर हरिष जल्दी से ब्रेक लगाता है लेकिन तब तक बकरी जीब के नीजे आ चुकी होती है ये देखकर हरिष और जनारदन जी बहुत डर जाते हैं हरिष के माथे पर पसीने की बुंदे चमकने लग जाती है कोई लडने और मुवजा मागने न आ जाए ये सोच हरिष जल्दी से जीब स्टार्ट करता है लेकिन जीब स्टार्ट नहीं होती हरिष फिर जीब स्टार्ट करने की कोशिश करता है लेकिन जीब स्टार्ट नहीं होती तो जनारदन जी चल्ला जाते हैं और कहते हैं अब ये जिप क्यों नहीं स्टार्ट होटाई, कहीं इसमें उस बकरी की आत्मा तो नहीं गुश गई, ये सुनकर भी हरिस कुछ नहीं कहता, वो जिप से उतर कर जिप का पेटोल चेक करने लग जाता है, और मनही मन डर रहा होता है, कि कहीं कोई आना जाए, इस ब जोती कूर्टा मेले थे, सरका साफा भी बहुत गंदा था, और उसने कानों में सोने के गहने पहन रखे थे, और उसने एक हाथ में मोटा चांदी का कड़ा पहन रखा था, उसके हाथ में एक मोटा डंडा भी था, जिससे वो बकरिया हाकता था, वो मोटा डंडा चिप पर म मारते हुए बकरी के मरने का वही जोर से रोकर मातम मनाने लग जाता है और हरिश और जनादन जी से अपनी बकरी को मरने की किमत मागने लग जाता है। फिर जनादन जी हरिश की तरफ देखकर कहते हैं इसकी ये पिद्दी सी बकरी पांचिर दूद देती थी हरिश और ज्यादा चाला की तो मारे से करिये मत में बाहर का कोणी हूँ इगाव का ही हूँ समझा की ना समझा और या तो सरकार की चमिन हा अठ आना भी मना है। फिर थारी बकरी अठक्यो कर पहुची बता मुफत की खान की आदत पढ़ गई है थे घाव वालन की। घुशे में बोलता जा रहा था और वो बकरी चाराने वाला गडड़ या हरिश को अपनी मोटी मोटी आखो से गूरे चारा था और फिर वहाँ अचनक आधी चलने लग जाती है। जिससे हरिस की आखों में मिट्ती चली जाती है, वो अपनी आखे मसलने लग जाता है, चनारदंची भी अपनी उड़ती धूल के कारण अपनी आखे मसलने लग जाते हैं, फिर जैसे ही दोनों अपनी आखे खोलते हैं, तो वहाँ उन दोनों को न बकरी दिखती है, न वो बक पर या चराएंगे बूत बन कर समझे तुम अब जल्दी से कोई और इंतजाम करो यहाँ से निकलने का हरिश और चनारदन जी को वहाँ उस जगह से निकलने के लिए कोई सातन नहीं मिलता है मिलता भी कैसे खंडर और उचड़े घाव में इक्के दुक्य मकान ही बचे थे और रहे थे और हरिश किसी तरह चीप ठीक करने में लगा था दर असल चीप का इंचिन बहुत कर्म हो गया था और वो बंद पढ़ गई थी हरिश हर तरह से उसे ठंडा करने का जुगाट कर रहा था और कोई फाइदा नहीं हो रहा था अब उन दोनों को बूतों से डर कम कही य दिरे दिरे रात किर रही थी और मौसम भी ठंडा हो रहा था वो सुंचान जगह अब और अधिक सुंचान और डरावना प्रतित हो रहा था रात के आठ बज चाते हैं और वो दोनों जिप के अंदर बैठे बैठे हनमान 40 का पाठ कर रहे थे भूख प्यास अब सब गायब ह हो चुकी थी दोनों की वो दोनों जिप में बैठे बैठे बस रात गुजरने का इंतजार कर रहे थे रात के 12 बजे उन दोनों को एक उट दिखाई देता है जो उनकी ही तरफ आ रहा था अब खत्रे की गंटी बच चुकी थी जिससे दोनों अगनेन थे तो दोस्तों आपक को सबस्क्राइब करें थेंक यू